प्रामाद्मी पार्टी के अंदर नेतित को लेकर फिर से बगावद देखने को मिल रही है। दिल्ली के रोहिनी से आमाद्मी पार्टी के विधायक राजेश्श करग में पार्टी के अंदर लोगतंतर की मुद्दे पस सवाब उठा दिया है। पार्टी सायोजर कर्विन केजरिवाल को फेस्बुक पर लिखी खुली चिट्टी में गर्ग ने कहा है कि क्या केजरिवाल को दिली में दोबारा चुनाव कराने के मसले पर लोगों से राय नहीं लेनी चाहिए थी दिली में फिर से चुनाव ना कराने की वकालत करते हुए गर्ग ने ये भी कहा कि अगर फिर से चुनाव हुए तो जनता को एक हजार करोड रुपे का नुकसान होगा गर्ग ने ये भी लिखा है कि जब आप दिली विधान सबाब भंग करने की मांग करते हैं तो आप नहीं जानते कि एक निर्वाजित प्रतिने दी और आपकी पाटी के कारे करताओं पर क्या गुजरती है। गर्ग ने इसके अलावा केजरीवाल पर भ्रस्टपचार के मुद्दे पर समझौता करने कारोप लगाया है। आपको बताते हैं कि गर्ग का केजरिवाल का मुखर समर्थक माना जाता है और अब एक बार फिर से आप में बगावत देखने को मिल रही है और यहाँ पर कहना है विधायक राजिश गर्ग ते गर्गा कि अगर आने वाले दिनों में चुनाब होते हैं इस बात को लेकर क्या क केजरिवाल को आम जनता से नहीं पूछना चाहे केजरिवाल के नाम फेस्बुक पर लिखी एक खुली चिट्टी में राजिश गर्ग ने सवाल उठा दिया है और आएब आपको दिखाते हैं केजरिवाल के नाम फेस्बुक पर लिखी खुली चिट्टी में राजिश गर् आम आदमी पार्टी के साधारन कारेकर्टा के तुख दर्द को भी समझने का प्रयास करें जो भ्रष्ट अचार के खिलाफ अपना सब कुछ नेउचावर करने के लिए आया था लेकिन न जाने क्यों आप और आशुतोष जी भाजपा के संसत सदस से अश्विनी कुमार जोप पर जनता पर और चुने हुए सभी दलों के विधायकों पर क्या-क्या गुजरती है कभी आपने सूचा है स्वराज नीती के अंतरगत यदि आप दिल्ली में चुनाव हो या नहीं इस बारे में कोई निर्ने लेने से पहले जनता के बीच राए शुमारी करा लेते तो मतदाताओं में ज्यादा अच्छा संदेश जाता आकि आपकी मर्जी हर समय जनता के बीच रहता हूँ और जनता की भावना से आपको आउगत कराना मेरा फर्स था जो कि हिम्मत करके मैंने पूरा कर दिया है यदि यही हिम्मत 14 फरवरी 2014 को विधानसभा सत्र के दौरान कर ली होती तो आज हम दिल्ली की जनता की सेवा कर रहे होते क्योंकि सरकार न होने की वज़ा से कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं दिल्ली में सरकार बननी चाहिए चाहे किसी की बने हम देशभक्त के रूप में इमांदारी से सेवा करने आये थे न की सत्ता के लिए राचनी टिकरने आये थे आज हमें दिल्ली की जनता को चुनाओ के स्थिती से बाहर निकाल कर एक हजार करोड रुपेओं के आर्थिक भोज से बचाने के बारे में सोचना चाहिए की जरूरत है कि यदि दोबारा चुनाओ के बाद भी किसी एक दल को इस पश्ट वहमत नहीं मिला तो हम जनता को क्या जवाब देंगे ये भी सोचने का विशय है बाकी आपकी मरसी सदैव आपके साथ राजेश्ट कर्ग आप रोहिमी